हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ गीत कुमार सिन्हा। आज हम पढ़ने जा रहे हैं iit, जो कि है Indian Institute of Technology, NIT जो कि है National institute of technology, और IIM indian institute of management, जो कि यहाँ पर हिंदी नाम आप देख सकते हैं भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान, राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान और भारतीय प्रबंधन या प्रबंध संस्थान। ठीक है, तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं iit के बारे में कि iit क्या है। तो आप यहाँ पर देख रहे हैं कि iit, जैसे कि यहाँ पर नाम लिखा हुआ है Indian Indian Institute of Technology. IIT Bharat में स्थित उच्च शिक्षा हेतु स्वायत्त सार्वजनिक संस्थान है। सर्वप्रथम iit की स्थापना कोलकाता के पास खड़गपुर में की गई थी। वहाँ पे एक डिटेंशन सेंटर था, सबसे पहले वहीं पे ही स्थापित किया गया था, बाद में फिर उसकी बिल्डिंग बनी, वहाँ पे वो स्थानांतरित हुआ। तो सबसे पहला iit खड़गपुर का स्थापित हुआ था। 15 सितंबर 1956 को भारत की संसद ने भारतीय प्रौद्योगिकी अधिनियम को मंजूरी देते हुए इसे राष्ट्रीय महत्व के संस्थान के रूप में घोषित किया गया। तो 1956 में ये क्या हुआ, राष्ट्रीय महत्व का संस्थान के रूप में घोषित हुआ। वर्तमान में अभी 23 iit संचालित हैं। यह सभी Indian Institute of Technology Act 1961 के द्वारा शासित है। आप सोच रहे होंगे कि ये एक्ट क्या चीज़ है। <clears throat> तो एक्ट ये होता है कि जितनी भी iit अगर देश में कहीं भी स्थापित होती है कहीं भी, तो एक एक्ट बना दिया गया है कि इसी के द्वारा गवर्न या शासित होंगी। एक नियम या कानूनों की एक व्यवस्था है इस एक्ट में, इसी के द्वारा ये शासित होती हैं। ठीक है, तो एक्ट को याद रखिएगा, ये क्वेश्चन पूछ सकता है कि किसके द्वारा ये शासित होते हैं। अगला देखते हैं iit के इतिहास के बारे में। तो सबसे पहले आज़ादी के पूर्व ही अर्देशिर दलाल ने ऐसे स्थानों से संबंधित एक खाका रखा था कि ऐसे इंस्टीट्यूट होने चाहिए। आज़ादी के पूर्व ही सर जोगेंद्र सिंह, जो कि वायसराय की एग्जीक्यूटिव काउंसिल के मेंबर थे और साथ ही साथ उन्हें कुछ विभाग भी आवंटित रहता था, तो उच्च शिक्षा या एचआरडी संबंधित उन्हें विभाग प्राप्त था। उन्होंने ही नलिनी रंजन सरकार की अध्यक्षता में एक 22 सदस्यीय समिति का गठन किया। इस समिति ने पूरे देश में ऐसे संस्थानों के गठन की सिफारिश की थी। ये तो हो गया iit का इतिहास कि पहले कहाँ से शुरुआत हुई, कैसे बनना था। आगे देखते हैं कि iit की महत्ता क्या है। मैंने एक ये पॉइंट बनाया इसलिए है कि अगर iit का महत्व क्या है भारतीय शिक्षा में इस तरीके का, तो एक पॉइंट मैंने दे दिया, आप अपने तरीके से भी इसे तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए, भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान इंजीनियरिंग शिक्षा व अनुसंधान हेतु शीर्ष संस्था है। इस संस्था से उत्तीर्ण छात्र एवं शोधकर्ता भारत में ही नहीं अपितु पूरे विश्व में विकास में अपना योगदान दे रहे हैं। ठीक है, आप यहाँ अच्छे से देख सकते हैं। तो इस तरीके से महत्व में आप और भी जब पूरा ये पढ़ लेंगे उसके बाद कुछ और चीज़ें भी शामिल कर सकते हैं।
प्रवेश में देखते हैं कि प्रवेश इसमें होता है IIT J double E के एग्ज़ाम होता है, इसके द्वारा बीटेक या फिर ग्रेजुएशन में प्रवेश iit इसमें होता है। अगर आप, आप यहाँ देखेंगे कि यहाँ अन्य पढ़ाइयाँ भी होती तो उसके लिए अलग, जैसे एमटेक वगैरह के लिए गेट के थ्रू होता है या पीएचडी के लिए अन्य एंट्रेंस एग्ज़ाम होते हैं। भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान की सूची देखें तो अभी टोटल है हमारे यहाँ तेईस आई आई टीज़, जिनमें IIT Kharagpur, IIT Mumbai, Kanpur, Madras, Delhi, Guwahati, Roorkee, Ropar, Bhubaneswar, Gandhinagar, Hyderabad, Jodhpur, Patna, Indore, Mandi, Varanasi, Palakkad, Tirupati, Dhanbad, Bhilai, Goa, Jammu, Dharwad. अगर आपको इससे संबंधित किसी भी डाटा में अगर डाउट होता है तो आप एचआरडी मिनिस्ट्री के डिपार्टमेंट में जाकर चेक कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे मैंने नोट में लिखा है कि तीन इंजीनियरिंग कॉलेज को iit का दर्जा दिया गया। तो आप जानते हैं बीएचयू क्या है, पहले से एक स्थापित संस्थान था जो महत्वपूर्ण संस्थान था, उसे iit का दर्जा दिया गया। आईएसएम धनबाद जो कि माइनिंग के लिए बहुत ही फेमस कॉलेज था, उसे दिया गया। रुड़की, आप जान रहे होंगे कि डलहौजी के समय ही रुड़की में एक इंजीनियरिंग से संबंधित एक कॉलेज की स्थापना की गई थी, जिसे बाद में iit का दर्जा दिया गया। पाठ्यक्रम में आप देखिए यहाँ अवर स्नातक, इंजीनियरिंग, विज्ञान विषय अंतरक विषयों में स्नातकोत्तर या पीएचडी होता है। मतलब ग्रेजुएशन भी होगा वहाँ पर, ग्रेजुएशन होगा, पोस्ट ग्रेजुएशन होगा और पीएचडीज होंगे। ठीक है, तो ये तो हो गई आई आई टीज़ की बात। अब आगे चलते हैं हम, जैसे कि हमने पहले ही कहा कि हम IIT, NIT और iim को एक साथ पढ़ेंगे। तो अगला देखते हैं हम nit कि nit क्या है, इसकी स्थापना क्यों हुई। तो ये देखते हैं हम nit. तो यहाँ देखिए द्वितीय पंचवर्षीय योजना, यहाँ पे साठ लिखा हुआ है, ये इकसठ है। द्वितीय पंचवर्षीय योजना छप्पन से इकसठ के बीच थी। इसमें भारत में तीव्र औद्योगिकीकरण का लक्ष्य रखा गया था। अधिकतर जो उद्योग है इसी के समय स्थापित हुए थे। पी सी महालनोबिस के मॉडल पर आधारित था ये। औद्योगिक परियोजनाओं के लिए ट्रेंड लोगों की आपूर्ति को देखते हुए क्षेत्रीय इंजीनियरिंग कॉलेज की स्थापना की। ऐसे उन्हें वर्कर या फिर ऐसे टेक्नोक्रेट की ज़रूरत थी जो इस इंडस्ट्री में काम करके उसे आगे बढ़ा सकें। इसीलिए क्या किया गया, पेशेवरों के भर्ती के लिए उन्हें ट्रेंड करने के लिए चार क्षेत्रों में बांटकर दो-दो कॉलेजों की स्थापना की गई। रीजनल इंजीनियरिंग कॉलेज जिसे आरईसी भी कहते थे। पश्चिम क्षेत्र, दक्षिणी क्षेत्र, उत्तरी क्षेत्र, पूर्वी क्षेत्र। देखिए आप दुर्गापुर, जमशेदपुर, नागपुर, भोपाल, वारंगल, सूरतकल, श्रीनगर और इलाहाबाद। तो ये टोटल आठ रीजनल इंजीनियरिंग कॉलेज थे, यानी कि क्षेत्रीय इंजीनियरिंग कॉलेज। इसे बाद में बढ़ाकर धीरे धीरे जिसकी संख्या लगभग चौदह से सत्रह तक पहुंच गई थी, जब आते आते दो हज़ार के ईस्वी में ये सब। तो आगे देखते हैं कि इनमें फिर एन आई टीज़ में क्या फ़र्क हुआ और इसमें तब्दील कैसे हुआ। तो ये देखिए जो इंजीनियरिंग कॉलेज थे ये सब, ये क्या थे, प्रत्येक कॉलेज केंद्र तथा राज्य सरकारों की संयुक्त एवं सहकारी संस्था के रूप में थी। मतलब कि इसमें फंडिंग जो हो रही थी और इसमें जो इसका रेगुलर, इसको जो कंट्रोल कर रहे थे, दोनों कौन, दोनों मिल के कर रहे थे।
तो इस तरीके से दोनों का एक संस्था के रूप में कार्य कर रही थी। यहाँ पे जैसे लिखा हुआ है सरकारी और सहकारी और संयुक्त संस्था। इसके बाद क्या किया गया 2002 में, जो कि मानव संसाधन विकास मंत्री मुरली मनोहर जोशी ने, जो आर I R E C थे, रीजनल इंजीनियरिंग कॉलेज, उनको एन आई टी में अपग्रेड करने तथा उसी प्रकार की फंडिंग तथा कंट्रोल, जो सभी प्रकार की जो फंडिंग और कंट्रोल है वो केंद्र के हाथ में आ गई। जो भी निर्णय देने की शक्ति है इससे संबंधित सब किसके हाथ में आ गई, सेंटर में आ गई। पहले सेंटर प्लस स्टेट था, तो एक अपग्रेड अपग्रेडेशन हो गया। तो इसके बाद आई I Ts के बाद इंजीनियरिंग के क्षेत्र में सबसे महत्वपूर्ण स्थान कौन सा हो गया, nit का हो गया। ठीक है, तो अब हमारे छत्तीसगढ़ से संबंधित एक महत्वपूर्ण डाटा है कि 2004 में पटना, रायपुर और अगरतला को nit के दर्जा के लिए मंजूरी मिली, यानी कि मंजूरी मिल गई और लगभग शायद 2006 या 7 के आसपास ही वहाँ स्टार्ट हो गई थी पढ़ाई। नोट में हम देखते हैं कि यह संस्थान समिति पंजीकरण अधिनियम 1860 के तहत स्वायत्त निकाय के रूप में पंजीकृत है, यानी कि किसके तहत रजिस्टर्ड है, समिति पंजीकरण अधिनियम 1860। यह संस्था the National Institute of Technology Science Education and Research Act 2007 के द्वारा संसद से राष्ट्र की महत्व की संस्था के रूप में घोषित हुई और इसी के द्वारा ये गवर्न या शासित भी है। जैसे हम IIT के मामले में पढ़ा था 1961, वैसी एक और एक्ट पास किया गया था 2007 में, उसके तहत ये गवर्न होता है। nit काउंसिल की बात करें तो चेयरमैन और all director of NITs plus nominated जो सेंटर से सदस्य होते हैं, शिक्षाविद होते हैं, उनके द्वारा ये चलता है और यही प्रमुख कार्यकारी संस्था है यहाँ की। वर्तमान में भारत में 32 nit स्थापित है। ठीक है, एक डाटा है ये। अगला हम चलते हैं iim की ओर, देखते हैं कि iim क्या है। <clears throat> iim के विषय में आपने देखा होगा कि एक मूवी आई थी जिसमें एक iim के ऊपर मूवी बना था, वहाँ के जितने भी बिल्डिंग्स थे उसी का यूज़ किया गया था। तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि वो कौन सा इंस्टीट्यूट था और कहाँ कौन सी मूवी थी वो। ठीक है, iim को स्थापित करने का उद्देश्य क्या था? भारतीय प्रबंधन संस्थान की स्थापना का उद्देश्य भारतीय अर्थव्यवस्था के विभिन्न क्षेत्रों में प्रबंधन से संबंधित क्षेत्रों के सलाहकारी भूमिका निभाना है, साथ ही गुणवत्ता युक्त प्रबंधन शिक्षा, प्रशिक्षण, अनुसंधान को बढ़ावा देना है। मतलब <clears throat> भारतीय अर्थव्यवस्था में ऐसे लोगों को ट्रेंड या फिर पेशेवरों को ट्रेंड किया जाए कि वो भारतीय अर्थव्यवस्था में सलाह दे सके, साथ ही ये इंस्टीट्यूट क्या करेगी, उनको शिक्षा देने का काम करेगी, प्रशिक्षण देने का काम करेगी और अनुसंधान को बढ़ावा देने का काम करेगी। इसके इतिहास में जाएं तो 1950 में जब योजना आयोग की स्थापना हुआ तो योजना आयोग ने यह महसूस किया कि जो भी हमारे यहाँ जितने भी इंडस्ट्रीज स्थापित हो रहे हैं या पी एस यूज़ हैं, उनके मैनेजमेंट के लिए या फिर औद्योगिक नीतियों के निर्माण में पर्याप्त पेशेवरों की कमी है। तो क्या करना चाहिए, कुछ ऐसे इंस्टीट्यूट की स्थापना करनी चाहिए जो मैनेजरियल स्किल या फिर प्रबंधन क्षमता ये सबको सिखाते हों, प्रशिक्षण देते हों, उनसे संबंधित अनुसंधान करते हो। तो उनकी ही सिफारिश पर तत्कालीन प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने iim की नींव रखी थी। iim काउंसिल इसकी प्रमुख गवर्निंग बॉडी है।
यहाँ आप देख रहे हैं, जैसा कि मैंने बताया, स्वतंत्रता के पश्चात देश के विकास के लिए योजना आयोग स्थापित हुआ। योजना आयोग ने पाया कि सार्वजनिक उपक्रमों के प्रबंधन के लिए औद्योगिक नीतियों के निर्माण में पर्याप्त पेशेवरों की कमी है। अतः तेरह नवंबर उन्नीस सौ इकसठ को IIM Calcutta collaboration with MIT Sloan School of Management इसके सहयोग से स्थापित हुआ। इसी के तीन चार महीने बाद ही उन्नीस सौ इकसठ में iim अहमदाबाद स्थापित हुई। ये किसके सहयोग से? हार्वर्ड बिजनेस स्कूल के सहयोग से। वर्तमान में अभी बीस iim संचालित है। ठीक है, इसमें एडमिशन कैट के माध्यम से होता है और एक एग्ज़ाम जी मैट भी होता है जिसमें वर्ल्ड के लगभग फेमस इंस्टीट्यूट है, वहाँ से आप एडमिशन कर सकते हैं, जो वर्ल्ड स्तरीय है, जहाँ पे एडमिशन स्वीकार्य होते हैं वहाँ पे। ठीक है, तो हमारे यहाँ कैट के थ्रू या एमबीए में एडमिशन होता है। हाँ, साथ ही साथ यहाँ कौन कौन सी डिग्री मिलती है? एमबीए मिलती है यहाँ से आप जब डिग्री करते हैं तो ये सब, और भी इसके अलावा भी अन्य डिग्रीज हैं। आशा करता हूँ कि ये लेक्चर आपको अच्छा लगा होगा। और मैं बता दूँ कि मुख्यतः बेसिस है सी जी पी एस सी के जो मेंस एग्ज़ाम होती है उसके आधार पर जो सातवां पेपर होता है उसके लिए है, इसलिए जितनी ज़रूरत डाटाएँ हैं उतनी ही मैंने यहाँ पर बताई है। तो आशा करता हूँ कि आपको बिल्कुल अच्छा लगा होगा, तो कमेंट करके बताइएगा। ठीक है, तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।